हेलो गाइस, आप सभी लोगों का स्वागत है Marketing Go के यूट्यूब चैनल के अंदर। और इस वीडियो के अंदर मैं आपको सिखाने वाला हूं कि कैसे आप Shopify Store के अंदर डिस्काउंट कूपन या फिर डिस्काउंट कोड को क्रिएट कर सकते हो और वो कूपन कोड किस तरह से आप यूज करोगे वो भी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। So without any further ado let's get started. Guys, सबसे पहले आपको अपना जो Shopify का एडमिन पैनल है उसको आपको ओपन करना है एंड यहीं पे आपके सामने ही ऑप्शन आता है डिस्काउंट का। तो यहाँ पर आपको डिस्काउंट के ऊपर करना है क्लिक और इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको क्रिएट डिस्काउंट के ऊपर क्लिक करना है। अभी यहाँ पर हमारे सामने टोटल चार तरीके के डिस्काउंट आ रहे हैं आपके सामने। सबसे पहले प्रोडक्ट के ऊपर आप डिस्काउंट क्रिएट कर सकते हो, ऑर्डर्स के ऊपर आप डिस्काउंट क्रिएट कर सकते हो, buy one get one free जो होता है उसके ऊपर आप डिस्काउंट क्रिएट कर सकते हो, या फिर फ्री शिपिंग वाला डिस्काउंट कूपन आप क्रिएट कर सकते हो। तो अभी के लिए हमें क्या करना है, हमें प्रोडक्ट के ऊपर डिस्काउंट क्रिएट करना है। तो इसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा। यहाँ पर सबसे पहले आपके सामने आ गया डिस्काउंट कोड, ठीक है। अब यहाँ पे आप ऑटोमेटिक भी जनरेट कर सकते हो, लेकिन आप खुद से सेल्फ जनरेट करोगे तो वो ज़्यादा बेस्ट लगता है। सपोज हमारी जो वेबसाइट है वो है Marketing Go की, ठीक है। अभी हमने क्लाइंट की वेबसाइट ली है तो इसका, इनकी जो वेबसाइट है उसका नाम है वेस्टो इंडिया। तो मैं क्या करता हूँ, वेस्टो और ट्वेंटी, ट्वेंटी परसेंट मैं डिस्काउंट दे रहा हूँ। तो वेस्टो ट्वेंटी करके मैंने कोड यहाँ पर ये जनरेट किया है, तो इसको मैं कॉपी भी कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने वेस्टो ट्वेंटी करके कोड, कूपन कोड बनाया है। इसके नीचे जब हम आएंगे तब आपके सामने आएगा परसेंटेज या फिर फिक्स्ड अमाउंट, कि कितने परसेंट आपको डिस्काउंट देना है या फिर फिक्स्ड अमाउंट का कुछ आपको डिस्काउंट देना है। तो यहाँ पर मैं ट्वेंटी परसेंट कर देता हूँ, आप फिक्स्ड अमाउंट भी कर सकते हो, आपके अकॉर्डिंग है ये। मैं परसेंटेज पे दे रहा हूँ और ट्वेंटी परसेंट में दे रहा हूँ। अब यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हो कि कौन कौन सी कलेक्शन के ऊपर आप दे रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे ब्राउज करके आप जो भी कलेक्शंस है, ये सारी हमारी कलेक्शन है, चाहे तो आप सबको भी सिलेक्ट कर सकते हो कि कोई सा भी, मतलब कोई सी भी कलेक्शन हो, सारे कलेक्शन वाले, सारी कैटेगरी वाले प्रोडक्ट पे हम ये कूपन कोड अप्लाई करेंगे, तो सब पे ये एक्टिव हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आता है मिनिमम परचेज रिक्वायरमेंट। अगर आपको मिनिमम परचेज रिक्वायरमेंट लगानी है तो आप लगा सकते हो, या फिर नो पे आपको सिलेक्ट करना है। तो मैं मिनिमम लगा देता हूँ यहाँ पे कि कम से कम दो हज़ार या फिर पच्चीस सौ की शॉपिंग करेगा तब जाके उसको ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिलेगा, ठीक है। या फिर मैं इसको दो हज़ार ही कर देता हूँ। या फिर मिनिमम क्वांटिटी वो कितनी परचेस करेगा उसके ऊपर हम ये इसको एप्लीकेबल करेंगे, ठीक है। तो मिनिमम परचेज पे मैं अमाउंट पे कर देता हूँ। इसके नीचे हम आएंगे ऑल कस्टमर, मतलब किसी आप, अगर आप स्पेसिफिक कस्टमर्स को देना चाहते हो कूपन कोड वो भी आप प्रोवाइड कर सकते हो। अगर यहाँ पे स्पेसिफिक कस्टमर पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे कस्टमर को आपको सर्च करना है, जो भी आपके कस्टमर्स होंगे यहाँ पर आ जाते हैं ऑटोमेटिकली, है ना। तो वहां से आप फाइंड कर सकते हो। यहाँ पर हम ऑल कस्टमर पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आ जाता है मैक्सिमम डिस्काउंट यूजेस, कितनी बार उस कूपन कोड का यूज कर सकता है एक सिंगल पर्सन। तो मैं अनलिमिटेड टाइम कर देता हूँ, ठीक है। लिमिट नहीं लगानी मेरे को यहाँ पे, आ, आप यहाँ पे कर दो लिमिट वन यूजर पर पर्सन, ठीक है। इस पे मैं क्लिक कर देता हूँ कि एक पर्सन, एक कस्टमर एक बार यूज कर सकता है।
इसके बाद हमारा आ जाता है अदर इसमें कॉम्बिनेशन है कि ये न्यू आया है अभी फीचर, ठीक है। कॉम्बिनेशन आ रहा है कि अदर प्रोडक्ट डिस्काउंट, मतलब अगर आप दूसरे प्रोडक्ट भी और ऐड करते हो तो उसके ऊपर भी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, या फिर सेकंड शिपिंग डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो हमें ये सारी चीज़ें आपको नहीं करनी है, आपको बस यहाँ पे नीचे आपको इसकी स्टार्टिंग और एंड डेट सेलेक्ट करनी है अब, ठीक है। तो स्टार्टिंग डेट तो आज की होगी और एंड डेट आप कोई से भी सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे मैं पाँच दिन के लिए रखना चाहता हूँ तो सपोज इक्कीस है तो छब्बीस को मैं इसको एंड करना चाहता हूँ। अब यहाँ पे मैं सेव डिस्काउंट पे क्लिक कर दूंगा। तो जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो मेरा वेस्टो ट्वेंटी करके कूपन कोड बन चुका है। अब मैं वेबसाइट के ऊपर ये कूपन कोड मैं अप्लाई भी करके देखता हूँ एक बार कि ये वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है। तो हमारी वेस्टो डॉट इन की वेबसाइट हमारी यहाँ पे ओपन हो चुकी है। अब यहाँ पर हम कोई प्रोडक्ट ओपन करते हैं। सपोज मैं एक ये वाला प्रोडक्ट ओपन करता हूँ, ठीक है। ये मैंने ओपन किया, ऐड टू कार्ट किया मैंने इसको। ऐड टू कार्ट करने के बाद मैं बाकी चीज़ें रिमूव कर देता हूँ। ओके, I agree, उसके बाद चेकआउट, चेकआउट पे क्लिक करके हम चेकआउट के ऊपर आ जाएंगे। तो आप देख सकते हैं हम कार्ट के ऊपर आ चुके हैं। यहाँ पर डिस्काउंट कोड शो कर रहा है तो यहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे और अप्लाई पे क्लिक करेंगे। अभी आप देख सकते हो थर्टी सेवन हंड्रेड आ रहा है हमारा। अभी अप्लाई करके हम देखते हैं कि वो ये वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है। तो डेफिनेटली ऊपर आप भी देख सकते हो ट्वेंटी परसेंट हमारा ऑफ हो चुका है ये, ठीक है। हमारा प्रॉपरली ट्वेंटी परसेंट ऑफ हो गया और यहाँ पर हमें ये थ्री थाउजेंड का कुछ मिल रहा है, तो ये वर्क भी कर रहा है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और ऐसी ही Shopify से रिलेटेड या फिर वेबसाइट डेवलपमेंट से रिलेटेड वीडियोस हम बनाते रहते हैं। Shopify की पूरी सीरीज हमारे इस यूट्यूब चैनल में आपको मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में आपको सबका लिंक, प्लेलिस्ट का पूरा लिंक मिल जाएगा, आप उसको और देख सकते हो Shopify अगर आपको और चीज़ें सीखनी है तो। इसके अलावा आप हमारे इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दो और हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करो। Thank you.